हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Oppo Find N3 Flip phone में आप लोग face lock को कैसे सेट कर सकते हो। अगर आपके पास एक Oppo Find N3 Flip phone है और इस फ़ोन में जो है आप लोगों को face lock को लगाना है, तो कैसे आप लोग अपने फ़ोन में face lock को लगा सकते हो गाइस। अगर आपके फ़ोन में जो है face lock दिया गया है तो आप लोग face lock को यूज़ कर सकते हो। आपका फेस देखते ही आपका जो स्क्रीन लॉक है वो खुल जाएगा ऑटोमेटिकली। तो कैसे आप लोग अपने फ़ोन में face lock को लगाओगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। face lock को लगाने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करते ही यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का। तो इस पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन होगा गाइस फेस का, तो इस फेस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन का जो भी पासवर्ड है उसको डाल देना है। डालते ही देख सकते हैं यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन आया है, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर कैमरा ओपन हो गया है और इसी कैमरे के बीच में जो है आप लोगों को अपने फेस को दिखा देना है। देख सकते हैं गाइस फेस को दिखाते ही आपका जो लॉक है गाइस face lock वो यहाँ पर ऐड हो जाएगा। ठीक है गाइस, अभी डन का ऑप्शन आएगा, डन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही आपका जो face lock है वो यहाँ पर लग गया है, आप लोग देख सकते हो। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Oppo Find N3 Flip phone में face lock को सेट कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।